वेलकम दोस्तों, स्वागत है नए ब्लॉग में और इस ब्लॉग में हम बात करने वाले हैं, अभी नज़दीक में दुर्गा पूजा आने वाला है तो इसकी हम तैयारी कर रहे हैं। तो दुर्गा पूजा में जो है वो मेला लगता है तो उस मेले में हम जो कॉटन कैंडी बेचने वाले हैं। साथ में हम जो आज बेचने वाले हैं, आपको दिखाने वाला है कि पान बेचने वाला हूँ। मैं लगभग पिछले साल में पान बेचता था। अगर आप में से अगर कोई भी इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, क्योंकि मैं मैं दो सालों से, पिछले दो सालों से मैं यही बेच रहा हूँ। तो चलिए मैं अभी सारा सामान अंदर देखिए निकाल के रखा हूँ। पान में दो तरह का पान बिकता है, एक मीठा पान, एक जारदा पान। हमारे यहाँ झारखंड में इसी नाम से बुलाते हैं, आप अलग अलग सिटी में हो सकता है अलग अलग नाम से बुलाया जाए, लेकिन एक जारदा पान होता है और एक मीठा पान होता है, या फिर एक नशा वाला पान होता है, और एक ऐसे नॉर्मल पान होता है जो हर कोई खा सकता है, मीठा पान होता है। तो नॉर्मल जो है वो भारत में यही चलता है, झारखंड में हम इसी तरह से बोलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारा डिब्बा है, जो कि सारे डिब्बे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, ये जो सारे डब्बे हैं वो मेरे पिछले साल के, यानी कि 2021 में जब मैं मेले में बेच रहा था तो इतना सारा जो है वो बच गया है। तो इनमें बहुत सारा मटेरियल बचा भी है। तो ये जो है वो सारे जारदा पान का है, क्योंकि अगर इनमें प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा लंबा लिस्ट रहता है, जो कि मैं आपको लास्ट में दे दूंगा, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। जो कि यहाँ मेरे पास देखिए सारा कुछ जो जो मेरे पास कमी था वो मैं लाने वाला हूँ। तो यहाँ पे हमने लिस्ट तैयार किया है, जो कुछ ये रहा इसमें लिखा हुआ। इस पान में अगर प्रॉफिट की बात करें तो देखिए नॉर्मल जो पिछले साल मैंने लगाया था उसमें 2021 में मुझे जो यहाँ पे 2000 तकरीबन 2000 रुपये का इसमें पूंजी लगाया था और उसका 4500 आ चुका था। 4500 या फिर कुछ 4300 रुपये इस तरह का यहाँ पे कमाई हुआ था। तो यानी कि आप मान सकते हैं कि 2000 का यहाँ पे 4000 हो गया, यानी कि डबल कमाई हो जाता है, आधा मान सकते हैं, यानी कि 50 परसेंट की कमाई होती है। यानी कि प्रॉफिट जो होता है वो 50 परसेंट का यहाँ पे प्रॉफिट निकल के आता है इस पान में से। पिछले साल हम यहाँ पे दस रुपए का एक पान बेच रहे थे, इस बार मुझे न सब नया नया रेट होगा तो मैं आने वाले वीडियोस में आपके साथ शेयर कर दूंगा वो भी लिस्ट। अभी मैं कोई भी सामान खरीदने नहीं जा रहा हूँ, जब मैं सामान खरीदने जाऊँगा और वहाँ पे भी दुकानदार से अगर लिस्ट बनाऊँगा तो मैं आपके साथ वो ज़रूर शेयर कर दूंगा, ताकि अगर आपको भी लेना हो, अगर आप में से कोई भी इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसमें अच्छा प्रॉफिट हो जाता है, मैं आपको बता सकता हूँ, दो साल का एक्सपीरियंस है मेरा। तो यहाँ पे मेरे पास जो पिछले साल का कुछ आठ सात डब्बा बचा हुआ है, तो बाकी का जो मीठा पान का जितना भी सामान था वो सब कुछ बिक गया था।
और मीठा पान ज़्यादा बिकता है, जर्दा पान भी ठीक ठाक बिक जाता है, लेकिन तंबाकू से दर्दनाक कैंसर होता है या फिर दर्दनाक मौत हो होती है, ऐसा डब्बे पे भी लिखा हुआ होता है। तो ये जो है वो पिछले साल की जर्दा है, तो इस बार हम जो है वो मीठा पान का पूरा पूरा सामान लाने वाले हैं, जो कि हमने जो है इस लिस्ट में बना लिए हैं। तो आज है चौबीस तारीख और मेला जो लगेगा वो लगभग तीन तारीख से स्टार्ट होगा, यानी कि तीन अक्टूबर से शुरू होगा। इसको मैं पिछले साल से भी पिछले साल किया था, यानी कि मैं लगभग दो सालों से पहले जब मैं कॉटन कैंडी का मशीन इस बार लिया है, पहले नहीं था, तो पहले मेले में यही बेचता था और गुपचुप वगैरह बेचता था, चाट बेचता था। तो चाट से इसमें यहाँ पे मैं मतलब कि जिस अकॉर्डिंग आप जितना कर पाएँ, एक आदमी आपको जो भी अच्छा लगता है वो आप कर सकते हैं। वैसे मेले में चाट हो गया या फिर गुपचुप हो गया या फिर चाउमीन वगैरह बहुत ज़्यादा चलता है। हमारे यहाँ मेला तीन दिन का रहता है, अष्टमी, नवमी और दसवीं, तो तीनों दिन जो है वो बिकते हैं। जो मीठा पान का जो लिस्ट है वो कुछ इस तरह का है, जैसे चेरी, इलायची, सौंफ, सुपारी या फिर गुलकंद, चटनी, नारियल, नारियल का वो छोटा-छोटा जो होता है सफ़ेद सफ़ेद, बाकी चूना, कत्था, पत्ता, ये सारा कुछ लगता है। मुझे काफ़ी सारे लोग कमेंट करते हैं कि कॉटन कैंडी का कलर कौन सा है, तो आप बहुत सारे लोग यहाँ पे जितने भी लोग वीडियो देखते हैं वो कुछ-कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कुछ करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं स्पेशली बता दूं कि आप ये पान आप चाहें तो बेच सकते हैं। आप अपने जो भी आपके नियरेस्ट में मेला लगता है उसमें आप बेच सकते हैं, पूंजी लगा सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छे से कर सकते हैं। अगर देखिए पहली बार अगर आप बेचते हैं तो पहली बार में दिक्कत क्या होता है कि जैसे पान का पत्ता है तो आप उसको एक बार में मोड़ नहीं पाएंगे, मोड़ने में आपको दिक्कत होगा। मेरा एक्सपीरियंस है तो मैं फट से मोड़ देता हूँ, जो कि मैं आने वाले वीडियोज़ में ब्लॉग देखेंगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा, मेले में भी मिल जाऊँगा। तो देखिए दिक्कत होता है, लेकिन आप धीरे धीरे दो चार बार करेंगे तो वो आराम से सीख जाएंगे। और अगर फर्स्ट टाइम कोई भी चीज़ शुरुआत करते हैं तो वो एक्सपीरियंस होता है और आप अच्छे अगले साल अच्छे से कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें होती है, कमाई हो जाती है, इसमें आधा बचत हो जाता है। ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन इसमें जो है वो आधा बचत आराम से हो जाता है। अब इस बार का क्या रेट है सामानों की, वो मैं आपको जब मैं लेने जाऊंगा सामान तो मैं आपको दिखाऊंगा। अगर आपको पान के बिजनेस में से कुछ और चीज़ें जानना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके भी बता सकते हैं, या फिर मैं Instagram का लिंक दे दूंगा नीचे, जिस पे आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, वीडियो कॉल वगैरह भी करके आप मुझसे बात कर सकते हैं। लेकिन आपको मेहनत करनी होगी, सच्चे दिल से मेहनत करते हैं तो उसमें आपको चार पैसा ज़रूर आमदनी होगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए अभी तक सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।